कि आप इसको कर पा रहें के नहीं कर पारें कौन सा option इसका सई है ठीक है प्लस रूट 7 की पावर 100 बहुत ही जहां से समझेंगे बात को कोई भी नंबर देख लो यह एक नंबर देख लो 7 प्लस 4 रूट 3 की पावर एन कि यह जो 7-4 रूट 3 है क्या यह 0 से बड़ा है अब मैं देखना चाहता हूं क्या यह नंबर एक से छोटा है लिखों तो यह टू टाइम्स हो जाएगा टू टाइम्स एन से जीरो सेबन की पावर एन एफ डैश को और आए प्लस एफ को मिल्टिप्लाइ करोगे इस question को बहुत ही इमानदारी के साथ attempt कीजिए अपनी पूरी ताकत लगा करके बताईए कि successfully आप इसको कर पा रहें के नि कर पा रहें कौन सा option इसका सई है ठीक है problem यहाँ पे यह है कि एक नंबर दे रखा आपको 3 प्लस रूट 7 की पावर 100 अब इस नंबर का जो integral part है उस पे comment करने के लिए कहा है इसने ठीक है तो बताओ comment करके चलो let's see the solution चलो solution देखिए अजी क्या कह रहे हो हमारा नंबर है 3 प्लस रूट 7 की पावर 100 बहुत ही ध्यान से समझेंगे बात को यहाँ पे भई हर नंबर में एक integral part होता है एक fractional part होता है इसको भी जब finally simplify करोगे तो कुछ आ जाएगा एक integral part आ जाएगा एक fractional part आ जाएगा तो मैं कह देता हूँ कि this number is basically a sum of integral part and fractional part जो की होता ही है मतलब इसमें मेरा क्या कहना है कोई भी नंबर देखलो यह एक नंबर देखलो 24.533333 देखलो इसके अंदर दो part है एक integer part है और इसका एक fractional part है और integral part, fractional part क्या होते हैं वो आपको यार अच्छे से पता ही है ठीक है तो इस नंबर में एक integral part है, एक fractional part है सवाल यह पूछा गया है कि इसका जो I है, integral part है वो बताई इवन integer है, odd है या फिर यह बाते में लिखे है, even है तो क्या वो 200 से छोटा है या 1000 से बड़ा है, कई सारे बातें यहां पर पूछी गई है तो इसका एक integral part भी है और एक fractional part भी है चलो जी, कोई बात नहीं मैं क्या कर रहा हूँ ये वाले जो value है, मैं इसको देखते हुए एक और value यहां पर लिख रहा हूँ क्यों लिख रहा हूँ, ये बात में बताऊंगा अभी बस लिख रहा हूँ, ठीक है 3 minus root 7 की power 100 इस value में एक interesting बात है interesting बात क्या है, जो root 7 है वो होता है 2 point something कुछ करके 2 से बड़ा, 3 से छोटा होता के नहीं होता root 7 2 से बड़ा होता और 3 से छोटा होता है अगर मैं 3 minus root 7 की बात करूँ तो ये चीज 2 से तो बड़ी है 3 से छोटी है तो 3 में से minus करोगे, तो ये चीज 0 से बड़ी हो जाएगी 0 point कुछ हो जाएगी सहमत हो इस बात से 0 point something हो जाएगी और 0 point something की power 100 करोगे आप तो वो भी 0 point something ही रहेगी इस बात से सहमत है तो बताओ 0.5 की power आप 50 लाग कर लो रहेगा वो 0 point कुछ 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 0.5 का square 0.25 होता है 0.5 की power 3 करते हो तो 0.125 आ जाता है रहता 0 point में ही है वो तो मैं ये कहना चाहरा हूँ कि इस number के पास integral part 0 है सिरफ एक fractional part है मालो f dash मैं ये कहना चाहता हूँ जो ठीक भी है है जी ठीक है ना इस number के पास सिरफ fractional part है this number is इस number को आप solve करोगे तो ये आएगा 0 point something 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 correct है ना integral part 0 होगा fractional part है इसके वास f dash ठीक है और यहां से मैं एक और बात भी कहना चाहता हूँ कि जो मेरा f होता है ना f इस particular case में 0 से बड़ा है क्योंकि f equal to 0 भी हो सकता है वैसे तो fraction part 0 हो सकता है integer का fraction part 0 होता है मगर इस particular case में तो 0 नहीं है 0 से बड़ा है और 1 से छोटा तो होता ही है इसमें बताने की जूरुत क्या है तो मैं यह कहना चाहता हूँ कि f और f' जो है यह 0 से 1 के बीच के real numbers है ऐसा भी कह दिया जाए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अरे ठीक है अब मैं इन दोनों को जोड़ना चाहता हूँ मैं इनको जोड़ना चाहता हूँ मैं i plus f plus f' करना चाहता हूँ odd वाली term cancel हो जाते हैं और even वाली terms बचती हैं अगर आपको याद हो तो 2 times यह बचेगा आपका 100 c 0 3 की power 100 root 7 की power 0 plus 100 c 2 3 की power कितना हो गया 98 root 7 की power 2 ऐसे करते हुए सहमत है इस बात से आप सहमत है interesting बात क्या है कि root 7 की even power यहाँ पर देखने को मिल रही है आपको तो root 7 की even power देखने को मिल रही है आपको इतना तो आप बोल ही सकते हो कि this quantity is an integer यह quantity integer है और 2 से multiply होकर right hand side को आप even integer बोलने में बिल्कुल नहीं कतरा होगे आप खट से बोल दोगे जी की right hand side मेरी 100% even integer है right hand side even integer है तो आप left hand side को भी दावे से बोल सकते हो कि left hand side भी even integer है left hand side भी even integer है और आपका दिल कहेगा left hand side को even integer बोलते हुए कि यार ये चीज इंटीजर तो कम से कम है ही इंटीजर प्लस इंटीजर ही तो even integer आया होगा अरे समझ में आरी के नहीं आरी मतलब आप ये कह उठोगे कि f प्लस f डैस को इंटीजर तो होना ही चाहिए क्योंकि इंटीजर नहीं होता जैसे 0.5 कुछ हो तो 0.5 में इंटीजर जोड के आप even integer लाओगी क्या अरे समझ में आरी के नहीं आरी तो मैंने ये कॉंक्लूड कर दिया कि f प्लस f डैस तो इंटीजर 100% है तब ही जाकर के even integer हुई है ये क्यों even integer हुई है क्योंकि इसके बरावर है इंटीजर लावर है थीक है मैं इनको देख रहा हुँ f को और f' को जब मैं इनको जोड़ूँ गा जब मैं जोड़ूँ गा तो यहां पर जोड़ता हूं f greater than 0 less than 1 f' greater than 0 less than 1 जब मैं इनको जोड़ूँ गा f-plus f' करूँगा तो आप कहे उठोगे कि 0 से 2 के बीच की चीज है 1 plus 1 2 हो गया है ना 0 से 2 के बीच की चीज है और आप integer भी कह रहे हो तो कहना क्या चाहते हो भई integer भी कह रहे हो आप और ये भी कह रहे हो 0 से 2 की बीच की चीज है इसका मता आप तो 1 कहना चाहते हो f plus f' को F plus F dash कितना हो गया 1 तो यहां से सिधी बात है अच्छा आप ये भी लिख देता हूँ F plus F dash आप integer भी कहना चाह रहे हो तो सिधी बात है कि F plus F dash को 1 होना पड़ेगा F plus F dash को 1 होना पड़ेगा तो आप 1 में कैसा integer जोड़ना चाहते हो कि even integer हो जाए odd तो clear बात हो गई I मेरा odd integer है यही पूछा था कि I मतलब इसका integral part कैसा है odd integer है समय आरी के नहीं आरी ठीक है यह बात clear हो गई न कि I plus F plus F dash even integer है even integer है और इसकी value 1 हो गई तो अब कोई option ही नहीं बचा I के पास odd integer ही हो गया यह तो I हो गया odd integer इस आधार पे अच्छा इसके options ऐसे है lucrative options है कि even ज़ादा यहाँ पे बात किया हुआ even की बात ज़ादा कर रखी है तो आदमी को लगता है कि शायद even में ही कुछ हो रहा होगा है न तो ऐसे option examiner आपकी दिमागी ताकत को समझते हुए कमेंट कर दिया कि वो odd होगा मुझे लगता इस प्रकार के question आप कर सकते हो आगे यहाँ पे एक और type के problem बनते है सुन लो ध्यान से एक type के problem तो यह बन गई एक दूसरी type के problem जो बन सकते है हलांकि इनी को गुमा फिरा करके तो कुछी पूछता रहे बेसिक तो यही रहना है देखो i plus f की value आपको देखने को मिली है देहां दे सुनना question तो हो गया बस एक्स्ट्रा में बता रहा हूं मैं आपको i plus f की value मिली है root 7 3 plus root 7 की power 100 ठीक है और 3 minus root 7 की power 100 कितना था f dash ठीक है और हमने यह प्रूव कर दिया था कि f plus f dash कितना है 1 तो basically हमने प्रूव कर दिया f dash जो है यह 1 minus f है यह जो f dash वाले note की है यह 1 minus f ही है यह हमने प्रूव कर दिया ठीक है तो एक question आ जाता है कि बताओ i plus f into 1 minus f की value क्या होगी i plus f into 1 minus इन दोनों को multiply करो बताओ इन दोनों को multiply करोगे तो a plus b a minus b का combination मन गया a square मतलब 3 का square 9 root 7 का square 7 9 minus 7 2 2 की power 100 answer आ गया एक option मस्त मिलेगा 2 की power 100 समझ में आरी कि ने आरी तो एक problem यह आ जाता है कि i plus f into 1 minus f की value 2 की power मतलब ऐसे करके क्या option होगा तो 2 की power 100 पे आपन टिक कर सकते हैं यह problem आता है तो पूरी यह structuring आपको इस process की पता होने चाहिए अरे समझ में आ रही है तो second type का problem बनता है यहाँ पे मैंने आपको पहले ही बता दिया तो यह type का problem बनने के लिए आपको इसी सारी कहानी से गुजरना पड़ेगा है ना और F' के बारे में इंट्रेस्टिंग बात है एक comprehension type में आ जाए तो F' के उपर ही पूछ ले क्या पता सामने वाला कि F' और F में क्या relation है इस पर भी question बन सकता है तो कहने का मतलब concept अगर आपको clear है तो आप इस problem को solve कर सकते हो कर ले note ज़ा तो question है कि 7 प्लस 4 रूट 3 की power n is equal to integer plus fraction होता ही है वो तो then find the value of 1 minus F into n n ये number है ना इस quantity की value अपने को बतानी है question को लिखो आप अपना चालू करो मैं अपना चालू कर रहा हूँ तो मेरा जो I plus F है वो है 7 plus 4 root 3 की power n ठीक है तो मैंने एक number 7 minus 4 root 3 की power n consider किया है ना मैं ये देखना चाहता हूं कि ये जो 7 minus 4 root 3 है क्या ये 0 से बड़ा है तो 4 root 3 को उधर ले करके मैंने दोनों तो square कर लिया तो मुझे पता चल गया हाँ ये 0 से बड़ा है ठीक है अब मैं ये देखना चाहता हूं क्या ये number एक से छोटा है 4 root 3 को इधर ले के आया 1 को उधर ले गया दोनों तरफ squaring की हाँ ये 1 से छोटा था तो ये number यहाँ पे 0 1 के बीच का number है ये बात अपन ने देख ली उसकी power कोई भी n करोगे तो वो 0 और 1 के बीच का number मिलेगा f डैश ठीक है 0 1 के बीच का number मतलब fraction part मिलेगा इसमें integral part इसमें भी नहीं है ठीक है ये बात अपने को समझ आ जाती है ठीक है जी ये जो rough work मैंने किया है this is very important फिर वही कहानी अगर मैं I plus F plus F dash को लिखू हूँ तो ये two times हो जाएगा two times n c 0 7 की power n 4 root 3 की power 0 n c 2 7 की power n minus 2 4 root 3 की power 2 and so on करते हुए ठीक है तो कहीं न कहीं यहाँ पे हमने साबित कर दिया कि यार ये चीज तो वही हो गई even integer हो गई even integer हो गई f यहाँ पे मेरा जो है 0 से 1 के बीच में है ही f dash मेरा 0 से 1 के बीच में है इनको जोड के देखा f plus f dash मेरा 0 से 2 के बीच में वही कहानी आ गई f plus f dash 1 लिख दिया मैंने क्यूं क्योंकि वही बात है even integer है even integer है यह मेरा integer है ही इसको integer होना पड़ेगा इसको integer होना पड़ेगा तो f plus f dash मेरा integer है है न वही बात कि f plus f dash जो है मेरा integer है 0 से 2 के बीच में सरफ एक integer है 1 तो यहाँ पे इसकी value आ गई 1 इसकी value 1 आ गई f plus f dash की value 1 आ गई है न तो f plus f dash की value 1 आ गई मतलब f dash जो है f dash की value आ गई 1 minus f है न तो अगर आप f dash को और i plus f को multiply करोगे यहाँ पे है न natural number n मेरे पास है 7 plus 4 root 3 की power n और 1 minus f जिसको हम f dash कह रहे थे वो 1 minus f है वो है 7 minus 4 root 3 की power n ठीक है अगर हम इनको multiply कर दें तो n into 1 minus f हो जाएगा this into this 7 plus 4 root 3 into 7 minus 4 root 3 की power n a plus b a minus b करोगे तो a square है न 7 का square 49 minus 48 1 1 की power n 1 हो गया पूछा क्या किया था n into 1 minus f ही पूछा गया था yes n into 1 minus f पूछा गया था value कितनी आ गई 1 आ गई ठीक है कहानी बिल्कुल जो पिछले question में बताई थी बिल्कुल वैसी ही कहानी है ठीक है कर लो notice को 1 आ गया answer है ना multiply कर देंको a plus b a minus b है ना a square 49 b square 48 49 minus 48 1 होता है 1 की power n मेरी 1 यहाँ पे रहेगी ठीक है